Hello everyone, welcome back to my channel Ask Dr.Suman. Friends, आज हम बात करेंगे ऐसे कौन से food हैं जो हमारे लिए हार्मफुल हैं, ऐसे कौन से food हैं जो हमारी बॉडी में जाके वो जहर का काम करते हैं, तो उसके बारे में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रीन पोटैटो। हरे आलू आपने देखे होंगे। हरे आलू जो होते हैं उनमें दो तरीके के एलिमेंट्स होते हैं, एक का नाम है क्लोरोफिल और दूसरा है सोलेनिन। तो जो क्लोरोफिल जो होता है वो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल नहीं होता है क्योंकि ये बहुत सारे vegetables में पाया जाता है। और जो सोलेनिन नाम का टॉक्सिक एलिमेंट है ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है क्योंकि ये जो सोलेनिन नाम का एलिमेंट है ये हमारे नर्वस सिस्टम और digestive system को अफेक्ट करता है। अगर हम ये ग्रीन कलर के आलू अगर खाते हैं तो हमें हेडेक होने लगता है, नोज़िया वॉमिटिंग होने लगती है, हमें थकान फील होने लगती है, वीकनेस लगती है, डायरिया की प्रॉब्लम हो जाती है, यानी लूज मोशन हो जाते हैं, तो इस तरीके की प्रॉब्लम हो जाती है। अगर साढ़े चार सौ ग्राम अगर कोई ग्रीन आलू खा लेता है तो उसकी डेथ भी हो सकती है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, हमको ग्रीन आलू है वो नहीं खाने हैं और आपको इस तरीके से फेंकना भी नहीं है कि कोई एनिमल खाए, क्योंकि उसके लिए भी ये इस तरीके के जो आलू हैं ग्रीन कलर के वो हार्मफुल हैं। अगर कोई आलू होता है वो हाफ भी ग्रीन होता है और हाफ नहीं होता है तो उसका जो ग्रीन पार्ट है वो आप रिमूव करके आप खा सकते हैं। और ये जो ग्रीन आलू हैं ये अगर हम इनको कुक करते हैं तो, तो भी ये जो poison जो इसमें पाया जाता है सोलेनिन नाम का, ये डिस्ट्रॉय नहीं होता है। तो आपको इस तरीके के आलू यूज़ ही नहीं करना चाहिए क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस है। सेकंड हम बात करते हैं आलमंड, बादाम। बादाम दो तरीके के होते हैं, स्वीट आलमंड होते हैं और बिटर आलमंड होते हैं। स्वीट वाले जो होते हैं वो हेल्दी होते हैं हमारे लिए, उनको हम खा सकते हैं, लेकिन जो बीटर वाले होते हैं वो हमारे लिए बहुत ही ख़तरनाक है क्योंकि उसमें एक तरीके का poison होता है जिसका नाम है हाइड्रोजन साइनाइड। आपने सुना भी होगा, ये बहुत ही ख़तरनाक poison होता है।
अगर हम एक बीटर आलमंड खा लेते हैं तो मतलब हमारी बॉडी में सिक्स मिलीग्राम हाइड्रोजन साइनाइड चला जाता है। तो ये देखो कितना हार्मफुल है। अगर किसी आदमी ने हंड्रेड मिलीग्राम हाइड्रोजन साइनाइड ले लिया है तो उसकी जान भी जा सकती है। तो हमें बीटर वाले जो आलमंड है उनको अवॉइड करना है और स्वीट वाले आप खा सकते हैं, तो इसलिए हमें ध्यान रखना है, हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है ये बीटर वाले जो बादाम आते हैं वो। फिर हम बात करते हैं चेरीज़। चेरी जो होती है बहुत ही अच्छा फ्रूट होता है और हेल्दी फ्रूट होता है, लेकिन इसकी जो पत्तियाँ होती है और इसके जो बीज होते हैं वो बहुत ही पॉइजनस होते हैं, क्योंकि इनमें भी हाइड्रोजन साइनाइड जो poison होता है वो पाया जाता है। इसके बीज और पत्तियाँ खाने से हमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती है। ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी होती है, यानी सांस लेने में आपको दिक्कत होने लगेगी, आपका ब्लड प्रेशर है वो बढ़ने लगेगा, नोज़िया वॉमिटिंग होती है, एंजाइटी होने लगती है और आपको किडनी फेलियर भी हो सकता है। तो कितना ज़्यादा हमारे लिए हार्मफुल है ये बीज और इसके लीफ। तो हमें ध्यान रखना है, जब भी अगर हम ये फ्रूट खाएं या बच्चों को खिलाएं तो हमें बीज जो है वो बाहर निकाल के फेंकना है। केयरफुली हम खाएं इसको और बच्चे को भी खिलाएं। फिर हम बात करते हैं नटमेग, जिसको जायफल भी कहा जाता है और जावित्री भी कहा जाता है। वैसे तो ये मेडिसिन के रूप में लिया जाता है, लेकिन कुछ बातें हैं जो हमें ध्यान रखनी चाहिए। अगर आप मेडिसिन के रूप में ले रहे हैं, एक तो आपको ज़्यादा डोज में नहीं लेनी चाहिए और दो हफ्ते से ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि अगर इसकी ओवरडोज हो जाती है तो ये भी हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है और एक जहर का काम करते हैं। अगर इसकी ओवरडोज हो जाती है तो हमें क्या-क्या सिम्टम्स आने लगते हैं। हमारी हार्ट रेट है वो बढ़ने लगती है, नोज़िया वॉमिटिंग होने लगती है, डिहाइड्रेशन होने लगता है, आपका माउथ है वो भी ड्राई होने लगता है। तो इस तरीके की प्रॉब्लम्स हमें होने लगती है। तो हमें ये चीज़ ध्यान में रखनी है और हमें डॉक्टर ने जितनी डोज इसकी बताई है और जितने अमाउंट में लेना बताया है हमें उतने में ही लेना है, बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं लेना है, क्योंकि इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो बहुत ही डेंजरस हैं। फिर हम बात करते हैं राजमा। राजमा सबका फेवरेट होता है और बहुत ही हेल्दी माना जाता है, लेकिन राजमा में एक टॉक्सिन होता है जिसका नाम है लेक्टिन।
लेकिन अगर हम राजमा को बहुत अच्छे से कुक करते हैं तो ये लेक्टिन नाम का जो टॉक्सिन होता है ये डिस्ट्रॉय हो जाता है। लेकिन अगर उसको रो फॉर्म में खाते हैं या प्रॉपर कुक नहीं किया, इस तरीके से अगर हम खाते हैं तो ये लेक्टिन जो है ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। ये एक poison का काम करता है हमारी बॉडी में जाके। तो अगर हम ये रॉ या प्रॉपर कुक नहीं किया हो, इस तरीके का राजमा अगर हम खा लेते हैं तो हमें नोज़िया वॉमिटिंग होने लगती है और हमें डायरिया की प्रॉब्लम होने लगती है। तो हमें ध्यान रखना है, अगर हम राजमा खा रहे हैं तो उसको तीन से चार घंटे तक उसको सोक करना है और एटलीस्ट थर्टी मिनट्स तक उसको कुक करना है, तभी वो लेक्टिन नाम का जो टॉक्सिन है वो डिस्ट्रॉय हो सकता है। फिर हम बात करते हैं राइस, चावल। चावल में भी एक टॉक्सिक एलिमेंट होता है जिसका नाम है आर्सेनिक। आर्सेनिक हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। ये जो राइस होते हैं तो ये क्या करते हैं, सॉइल से आर्सेनिक जो होता है poison, उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं और उसके बाद अगर हम इनको सही तरीके से कुक नहीं करते या वॉश नहीं करते तो हमारी बॉडी में चले जाते हैं और ये आर्सेनिक जो poison है ये हमारी बॉडी में कैंसर पैदा करते हैं। तो हमें ध्यान रखना है, अगर हम राइस खाते हैं तो हमें बहुत केयरफुली खाना है। और जो ब्राउन राइस हैं जिनको बहुत हेल्दी माना जाता है, ऑफ कोर्स वो हेल्दी हैं, लेकिन फिर भी उनमें आर्सेनिक टॉक्सिन है वो पाया जाता है और उनमें वाइट राइस के कंपैरिजन में ज़्यादा होता है, क्योंकि इनमें क्या होता है कि सॉइल से आर्सेनिक की एब्जॉर्ब करने की जो कैपेसिटी होती है वो ज़्यादा होती है। तो हमें जब भी राइस खाएं तो हमें पाँच से सात बार उनको वॉश करना है और उसके बाद बनाने से पहले उनको सोक करना है, थोड़ी देर के लिए भिगो के रखें, उसके बाद उनको कुक करें, तभी वो आर्सेनिक जो एलिमेंट है वो डिस्ट्रॉय हो सकता है। तो फ्रेंड्स, ये थी बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो हर किसी को पता होनी चाहिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें बहुत हेल्दी भी हैं और इनके क्या-क्या नुकसान हैं और हमें किस तरीके से इनको यूज़ करना चाहिए, ये सब चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, share करें एंड subscribe करना ना भूलें। तो इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। Thank you everyone, keep watching.